अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, स्वागत है आपका मेरे अपने चैनल आसमास किचन में। तो आज हमारे किचन में बनने वाली है बहुत ही यम्मी सी Recipe बैंगन की खट्टी मीठी चटनी। तो यहाँ पर हमने एक बड़े साइज का बैंगन लिया है। बैंगन हम यहाँ बड़े साइज का ही लेंगे। जिस तरह की हम बैंगन के भरते के लिए बड़ा साइज का बैंगन लेते हैं वैसा ही हम यहाँ बैंगन लेंगे। थोड़े से करी पत्ता लिए, 2 साबुत लाल मिर्च, 1 टीस्पून जीरा, 1 टीस्पून कलौंजी, हाफ टी स्पून नमक, या नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। 2 टेबलस्पून इमली का पल्प और 1/4 कप लेंगे रोस्टेड मूंगफली, 3 टेबलस्पून चीनी और 2 टेबलस्पून गुड़। यह हम चीनी और गुड़ दोनों को मिक्स करके बनाएंगे। आप चाहें तो इसे चीनी से भी बना सकते हैं या फिर इसे गुड़ से भी बना सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। मिर्च हमने यहाँ काश्मीरी लाल मिर्च ली है, तीखी वाली मिर्च आप यहाँ ना लें। बैंगन को हम यहाँ छोटे छोटे पीसों में काट लेते हैं। बैंगन का हम ये टॉप हिस्सा हटा देंगे। बैंगन को हमने यहाँ इस तरह क्यूब में काट लिया है। एक पैन में हमने यहाँ 2 टेबलस्पून तेल को गरम कर लिया है। अब डालेंगे हम इसमें ये साबुत लाल मिर्च, जीरा, कलौंजी और करी पत्ता, ये डाल देंगे। हल्का सा जब ये तड़क जाए तो अब डाल देंगे इसमें ये बैंगन। इसी में डाल देंगे ये रोस्टेड मूंगफली, हल्दी, मिर्च और नमक, ये भी डाल देंगे। तो सारी चीजों को हम थोड़ी देर पका लेते हैं। गैस की फ्लेम को हम यहाँ फुल पर रखेंगे। तो यहाँ हमने इसे 3 से 4 मिनट फुल फ्लेम पर पका लिया है। अब डालेंगे हम इसमें ये इमली का पल्प। 4 से 5 मिनट के बाद में अब डाल देंगे हम इसमें गुड़ और चीनी और 1 टेबल स्पून के करीब डालेंगे हम पानी। यहाँ हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि चीनी अच्छी तरह मेल्ट नहीं हो जाती। चीनी, गुड़ और पानी हमने यहाँ तीनों चीजों को डाल दिया है। अब कर देंगे हम गैस को मद्दा और इसे 8 से 10 मिनट पकने देंगे। 8 से 10 मिनट मध्य आंच पर रखने के बाद में ये बैंगन की चटनी बनकर तैयार है। अब कर लेंगे हम गैस को बंद। झटपट से तैयार होने वाली ये खट्टी मीठी बैंगन की चटनी बनकर तैयार है। आप इसे ठंडा करके फ्रिज में 2 से 3 हफ्ते रखकर खा सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली एक नई Recipe के साथ फिर हाजिर होते हैं। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।